जय हिंद, जय भारत। स्वागत है आप लोगों का India Ebook के इग्नू के मास्टर डिग्री क्लास पे। आज की कक्षा का विषय है MA Political Science का नवा यूनिट Sovereignty। तो बहुत दिनों से क्लास बंद था, अभी आज से रेगुलर क्लास होगा इग्नू का मास्टर डिग्री का। और आपके लिए एक खुशखबरी भी है, इग्नू के लिए जो MA Political Science का फ़र्स्ट ईयर का स्टूडेंट्स है उनके लिए खुशखबरी है। India Ebook के तरफ से MPS-01, 2, 3, 4 सभी का ई बुक रिलीज़ होगा इलेवेंथ जुलाई को। अभी रेगुलर क्लास होगा इग्नू का, आप जुड़े रहिए India Ebook के साथ। तो आज का कक्षा शुरू करने से पहले हम लोग बोल देना चाहते थे, पहले की जो कक्षा हुआ था वह पे MPS-001 का हम लोगों ने फर्स्ट यूनिट से लेके 8 नंबर यूनिट तक कंप्लीट कर लिया था। अभी आज हमारा नवा यूनिट जो है Sovereignty उसके ऊपर है। तो इस यूनिट को हम दो पार्ट में पढ़ेंगे। आज का क्लास Part 1 होगा। तो Part 1 में क्या-क्या विषय है देख लेते हैं एक नज़र पे। Introduction, What is Sovereignty, Definitions and Meanings, उसके बाद Development of Concept of Sovereignty, Kinds of Sovereignty, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, Kinds of Sovereignty, Real and Titular Sovereignty, Legal and Political Sovereignty, De facto and DeJure Sovereignty, ConceptOfPopular Sovereignty। उसके बाद एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, ये भी इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में एक बार पूछा भी जा चुका है, Austin'sConcepts o उसको वो नहीं पूछा था, पूछा था 2018 दिसंबर में Austin'sConcepts o का जो क्रिटिसिज्म है उसके बारे में पूछा था। उसका क्रिटिसिज्म हम Part 2 में कवर करेंगे, आज सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे हम लोग। तो आज का कक्षा शुरू करते हैं। आप लोग किताब पेंसिल जो है वो अपने साथ लेके बैठिए। तो पहला Introduction, क्या है Sovereignty? हम लोग क्या कहते हैं, जब Sovereignty को जानने के लिए हमें स्टेट को ज-, पहचानना पड़ेगा। एक्चुअली स्टेट मतलब या मतलब आसाम, अरुणाचल प्रदेश या वेस्ट बंगाल, इसके बारे में नहीं बोल रहे हैं, पूरा इंडिया एज ए होल जो कंट्री है वही स्टेट है। Sovereignty को समझने के लिए वो इंडिया का जो sovereign, India is a sovereign nation, आप लोगों ने प्रीएम्बल में पढ़ रखा है। तो उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे पूरा कंट्री के बारे में। यहाँ पे स्टेट मतलब पूरा country. Generally we say that the state is our state. हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग आवर स्टेट कहते हैं, हमारा state, and it's our for our benefit, ये हमारे बेनिफिट के लिए ही बना हुआ है। तो सभी कॉन्स्टिट्यूशन हम लोगों को कुछ मतलब राइट्स प्रोवाइड करता है, जैसे कि फंडामेंटल राइट्स है हमारा आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक। तो उनको मतलब स्टेट जो है हमारा कंट्री रेस्पेक्ट करता है। We also know that government is responsible for maintenance of peace and security. सभी आप लोग जानते हैं गवर्नमेंट, गवर्नमेंट क्या करती है, बहुत सारा कानून विधियाँ लाती है और मतलब जो इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, पीस एंड सिक्योरिटी वो मेंटेन करती है। For this purpose the government makes laws and it has a right to punish who those who disobey them. तो गवर्नमेंट विधि के द्वारा पार्लियामेंट में हो या स्टेट लेजिस्लेचर में हो, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट दोनों कानून लाते हैं और अगर कोई बंदा या बंदी वो कानून को नहीं माने तो उसको सज़ा का भी प्रावधान है उस विधि में। But the question is why do we obey the law and what is state authority. तो यहाँ पे एक मेन क्वेश्चन जो है, मेन क्वेश्चन जो निकलता है यहाँ से, क्यों हम लोग इस लॉ को फॉलो करें और स्टेट का क्या अथॉरिटी है इस लॉ को फॉलो करवाने के पीछे। तो we experience that we experience state authority everywhere in our routine life. समझ रहे हैं आप लोग, सभी में मतलब स्टेट का रिस्पॉन्सिबिलिटी है। For example, when we demand some favour from the authorities and the authorities refuse to grant us the same, we protest. ऐसा होता है ना कभी, मतलब आप लोग, आप लोग तो अभी स्टूडेंट्स हैं, जो लोग मतलब जॉब करते हैं, आप लोग उसमें से कोई हो सकते हैं जॉब में है, तो कोई सैलरी नहीं बढ़ रहा है या डीए नहीं बढ़ रहा है या कुछ भी मतलब कोई एक्ट आपका मतलब पूरा जो इनजस्टिस कर रहा है आपके साथ, उसके मतलब अगेंस्ट पे आप लोग, आप लोग क्या पेट्रोल का दाम बढ़ने से भी मतलब प्रोटेस्ट होता है गवर्नमेंट के अगेंस्ट से, यही बात बोलना चाह रहा है यहाँ पे। तो हम लोग जो गवर्नमेंट का एक्ट है या गवर्नमेंट जो अथॉरिटी है उनका अगेंस्ट भी कर सकते हैं। They are while studying political theory we need to go into details to study the concept of sovereignty very clearly and precisely. तो क्या बोलना चाह रहा है Introduction, हमें Sovereignty क्या है अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा, इस चैप्टर को समझने के लिए डेप्थली समझना पड़ेगा। For after all it's with this and other basic concepts and definitions that we would later try to understand the great complexities of the societies we live in. तो हमारा सोसाइटीज़ में बहुत सारा कॉम्प्लेक्सिटीज़ है, कास्ट प्रॉब्लम है, माइनॉरिटी प्रॉब्लम्स है, उसके बाद बहुत सारा प्रॉब्लम है, मतलब सोशली या इकोनॉमिकली दोनों बोल सकते हैं। तो इन कॉम्प्लेक्सिटी को दूर करने के लिए स्टेट तो फंक्शन करता ही है, उसके बारे में बताना चाह रहा है। तभी हम लोग शुरू करते हैं Sovereignty क्या है। तो ये जो Sovereignty क्या है, What is Sovereignty या डिफाइन Sovereignty, ये वाला क्वेश्चन भी आया था। उसके साथ में वो जो उसका काइंड्स था, उसका एक काइंड्स आया था टिटुलर वाला, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। तो Sovereignty बहुत इम्पोर्टेंट है, उसका डेफिनेशन और साथ में कुछ बहुत सारे बंदे ने डेफिनेशन भी दे रखा है, तो एक दो डेफिनेशन आप लोग याद कर लेंगे। चलिए देखते हैं क्या क्या है। Sovereignty is the key concept is traditional political theory. It constitutes one of the four elements of the state. Without the statehood remains incomplete. मतलब स्टेट होने के लिए चार मतलब कंपोनेंट्स एलिमेंट्स होता है, जैसे कि Sovereignty, सेकुलरिज्म ऐसा मतलब और रिपब्लिक ऐसा होता है। तो उसमें से मतलब Sovereignty मतलब एक जो पिलर कह सकते हैं आप, चार पिलर चाहिए, उनमें से एक पिलर Sovereignty है। Sovereignty जो वर्ड है वो आया है लैटिन वर्ड सुपरनस से, उसका मीनिंग है सुप्रीम। Sovereignty मतलब स्टेट को कुछ सुप्रीम पावर देता है। जो स्टेट का जो पीपल है, जो स्टेट में रहते हैं, उन लोग उस पावर मतलब स्टेट का जो पावर है उसको मतलब सम्मान करके, मतलब उसको मान के रहना पड़ता है उस स्टेट में रहने से। और और कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा करता है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन क्यों बनाया गया है, कॉन्स्टिट्यूशन में जो एफ आर दिया गया है फिनान फंडामेंटल राइट्स, वो मतलब प्रोटेक्शन दिया गया है हम लोगों को, ह्यूमन लोगों को अगेंस्ट, मतलब जो स्टेट का अथॉरिटी है, मेजोरिटी है स्टेट, स्टेट का पावर सबसे ज़्यादा होता है। तो इसमें फंडामेंटल राइट्स में क्या किया है, स्टेट का पावर डिमिनिश करके इंडिविजुअल का पावर अप करके दिया है। तो ऐसे ही मैंने बोल रहा था, तो ये वाला जो मैंने बोला फंडामेंटल राइट्स के बारे में आप लोग शायद पढ़ रखे हैं। तो मतलब फंडामेंटल राइट्स जो है वो स्टेट का अगेंस्ट है, मतलब कंट्री का अगेंस्ट ही है, मतलब सरकार का अगेंस्ट समझ लीजिए आप लोग। वो, वो लोग ह्यूमन लोग, बाकी जो पीपल है उनके लिए, उनके हित में है, और बाकी सब पावर अथॉरिटी सब स्टेट के पास है। सिर्फ फंडामेंटल राइट्स जो है वो ह्यूमन के पास, पीपल के पास है। ठीक है, तो हमारा अगला भी, internally the state is supreme to any individual और ऑर्गेनाइजेशन। इंटरनली क्या है, स्टेट सुप्रीम है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो या कोई भी व्यक्ति हो उससे। लिविंग और फंक्शनिंग, लिविंग हो सकता है, फंक्शनिंग हो सकता है विद इन इट्स बाउंड्रीज, उसके अंदर का बात बोल रहे हैं, मतलब स्टेट के अंदर। अभी इंडिया है, इंडिया एक स्टेट है Sovereignty के लिए, स्टेट ही है। और आर्टिकल 12 में भी बोला है फंडामेंटल राइट्स के लिए भी इंडिया पूरा कंट्री एक स्टेट है।
ट्वेल्व के लिए भी बोला है और ट्वेल्व में भी बोला है, और उधर आपका जब डीपीएसपी शुरू होता है उसके पहले जो थर्टी सिक्स है वो भी बोला है सेम बात। वो थर्टी सिक्स भी, आर्टिकल थर्टी सिक्स भी स्टेट का डेफिनेशन दिया है। इंडिया भी स्टेट है, आसाम भी स्टेट है, और एल आई सी, उसके बाद ओ एन जी सी, वो सब स्टेट है। और एक इम्पोर्टेंट मतलब बहुत बेहतरीन बात आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, आप लोग प्लीज़ हो सके तो नोट करके रखिए। ऐसे ही मतलब कभी-कभी पूछ लेता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, जो हमारा जब जो जुडिशियरी सिस्टम है भारत का, जो कोर्ट का सिस्टम है, तो वो क्या है, मतलब स्टेट कह सकते हैं या उसको स्टेट नहीं कह सकते। तो इसका आंसर है दो पार्ट में होगा। मतलब जब जुडिशियरी मतलब जुडिशियल वर्क करेंगे, मतलब जो कोर्ट का वर्क होता है, तब उसको स्टेट नहीं कह सकते हैं हम लोग, वो जुडिशियल वर्क कर रहा है। अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव या एग्जीक्यूटिव वर्क करे तब हम उनको स्टेट कह सकते हैं। तो आप सभी ये वाला नोट करके रखिए। तो बहुत सारा कॉम्पिटिटिव एग्जाम स्टेट पीसीएस में भी पूछता है ये वाला कॉन्सेप्ट। तो हम देख रहे थे कहाँ पे जो स्टेट का, हमारा भारत का जो बाउंड्री है उसके अंदर ही सुप्रीम है हमारा स्टेट का पावर जो है वो सुप्रीम है। And they have to function and commands of the state. सभी इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन जो स्टेट का जो लॉ है, विधि, उसके द्वारा ही गवर्न मतलब चलते हैं। अगर नहीं चले तो स्टेट पनिश कर सकता है। बहुत सारा एक्ट है। अगर आप स्टेट का कुछ, स्टेट ने कुछ कानून बनाया, पकड़ लीजिए आप कानून बनाया कि आप एटीन ईयर्स होने से बूट डाल सकते, लेकिन आप दस बस साल के बच्चे गेम इंटरनेट चलाना सीख गए तो, तो बूट डालने चले गए तो आपको तो वहाँ पे रोक देगा, तो रोकने से मतलब आपका जेल भी हो सकता है। तो इलीगल काम किया आपने, स्टेट का जो विधि है उसका उल्लंघन किया आपने। तो ऐसा बहुत सारा है। कोई भी विधि का अगर मतलब हेलमेट, हेलमेट नहीं पहन के आप बाइक चला रहे हैं, वही भी विधि का उल्लंघन ही है। तो स्टेट क्या है, सुपीरियर है पावर के मामले में। The power of the state over them is original, total, unlimited and all comprehensive. तो कॉम्प्रिहेंसिव पावर है स्टेट का। Sovereignty is also has an external connotation. External कैसे हो सकता है, सोचिए तो एक बार। Which means that the comity of states, every state is supreme and is free to cast its destiny. No other state or any international organization can claim superiority to a state. तो भारत एक सार्वभौम देश है, कोई भी दूसरे मतलब देश के मतलब इंटरनेशनल कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या कोई भी मतलब भारत को दबाव, दबाव बना के कुछ भी करवा नहीं सकता है। तो वही बोलना चाह रहा है, अपना टेरिटरी में भारत ही सार्वभौमत्व है, Sovereignty कहते हैं इसको। The state may be subject to certain treaties or other obligations, but they are self-imposed obligations on part of the state. None can compel or enforce any obligation on the state which is not willing to accept. Thus, the state is equipped with internal and external sovereignty. तो स्टेट के पास दोनों Sovereignty है, बाहर से भी सुरक्षा मिलता है, मतलब वो अपना जगह पे टेरिटोरी में पूरा इंडिया एक सार्वभौमत्व देश है, बाहर का कोई टेरिटोरी इंडिया को दबाव नहीं बना सकता है, और इंटरनली भी कोई भी सिटीजन्स इंडिया का उसका मतलब जो विधि है स्टेट का उसको पालन करना अनिवार्य आवश्यक है उसको। ठीक है, तो मतलब क्या निकला इससे, जो स्टेट का जो पावर है वो एब्सोल्यूट है। तो हम कुछ डेफिनेशन देखेंगे अभी, सम डेफिनेशंस ऑफ Sovereignty. तो एक एक करके देखते हैं। Sovereignty is the supreme power over citizens and subject under unrestrained by law. तो ये वाला डेफिनेशन दिया है बोडिन ने। तो आप एक नज़र एक नज़र सभी डेफिनेशन देख लीजिए। आपको एग्जाम में मतलब एक दो लिखने से अच्छा होगा, स्कोरिंग होता है डेफिनेशन अगर याद करके आप लिख लिए एग्जाम में। Sovereignty के लिए एक दो डेफिनेशन आप याद रखिए, मैं आपको मार्क करके दूंगा कौन सा डेफिनेशन याद रखना है आपको। Sovereignty is, सेकंड वाला पढ़ रहा हूँ मैं, Sovereignty is the supreme political power vested in him whose acts are not subject to any other and whose will cannot be overridden. Grotius ने कहा था ये वाला। थर्ड वाला जो डेफिनेशन है वो है Sovereignty is the supreme irresistible, absolute, uncontrollable authority in which the supreme legal power resides. Blackstone ने कहा था ये वाला डेफिनेशन। अगला ड्यूगुइट का डेफिनेशन जो है, Sovereignty is the commanding power of the state, it is the will of the nation organized the state, it is the right to give unconditional orders to all individuals in the territory of the state. ये वाला जो डेफिनेशन है डुगिट का, आप लोग छोटा वाला डेफिनेशन में मत जाइए। उसके बाद एक उइला, उइलो, उइलाकली का एक छोटा सा डेफिनेशन है, Sovereignty is the supreme will of the state. तो ये वाला डेफिनेशन में आप लोग मत जाइएगा, आप लोग ये वाला बड़ा वाला जो डेफिनेशन है ये वाला, तो ये वाला मार्क मैंने करके दिया है, ये वाला आपको सीखना है, सीखने से अच्छा होगा। या तो खुद भी लिख सकते हैं, मतलब बस ऐसा मत लिखिएगा जो डुग्यूट ने ऐसा कहा था, आप खुद लिखिए Sovereignty क्या है, तभी ठीक है।
तो हमारा अगला डेफिनेशन देखते हैं। Sovereignty is the exercise of final legal coercive power by the state, Solitaire ने कहा था। तो इस जो डेफिनेशन है, इस डेफिनेशन से हम लोग जो मीनिंग निकल के आता है वो यहाँ पे हम देखेंगे। द प्रीवियसली मेंशन डेफिनेशन जो है उसको वो सभी डेफिनेशन एम्फासिस करता है इन सभी पॉइंट के ऊपर। एक एक में करके पॉइंट देखते हैं हम लोग। Sovereignty is an attribute of the state. क्या है? एक स्टेट का एट्रीब्यूट है। एट्रीब्यूट मतलब पार्ट ही कह सकते हैं। It is the supreme will of the state. वही डेफिनेशन में कहा था ना, सुप्रीम विल है स्टेट का, सुप्रीम पावर है। It is the legal coercive power of the state. जो लीगल है स्टेट का पावर वही यहाँ पे, यहाँ पे देखिए हमारा भारत का संविधान का उद्देशिका है। और उसके बाद है the sovereign makes the laws and extracts obedience from people. पांचवा पॉइंट है sovereignty lies in a person और a body of persons. The power of sovereign is absolute and unlimited. तो मेरे ख्याल से आप Sovereignty जब लिखेंगे तभी हो सके तो आप लोगों को प्रियम्बल अगर याद है तो आप लोग प्रियम्बल पूरा सा लिखिएगा, we the people of India कह के जो है प्रियम्बल आप लोगों को शायद याद होगा सभी को, आप लोगों ने तो डिग्री में किया, किया है। तो प्रियम्बल हो सके तो आप एग्जाम में भी ऐड कर, ऐड कर सकते हैं इसमें Sovereignty में। जो भारत का संविधान का उद्देशिका, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति को गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुत्व बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास इंग्रजी को एतद्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। ये वाला जो है द कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है आप लोग ऐड कर दीजिएगा इसमें, आपका मतलब स्कोरिंग होगा ऐड करने से। हमारा अगला विषय देखते हैं, डेवलपमेंट कैसे हुआ Sovereignty का। तो sovereignty as the supreme power of the state is a modern concept, a modern concept है। तो पहले ऐसा नहीं होता था, Sovereignty जैसा कुछ मतलब था, मतलब फिर भी यूज में नहीं आता था। It came into existence with the rise of the nation state in Europe. Europe से शुरू हुआ था sovereignty, when the powerful monarchs asserts their authority.
But as such the idea of sovereignty is very old and can be traced to ancient Greek city states. तो ग्रीक में उसका मतलब ट्रेस मिलता है, बहुत पुराना है Sovereignty. ग्रीक में शुरू हुआ था ओलंपिक, आप लोगों को पता है, तो वही ग्रीक है, ग्रीक सिविलाइजेशन बहुत ही पुराना है, लगभग दो हज़ार, 2000 से ऊपर, मतलब बीसी में बिफोर क्राइस्ट से शुरू हुआ था। उसके बाद Aristotle the father of political science जो है, सभी को आप लोगों को याद है, उन्होंने डिफाइन किया है it is the supreme power of the state. But Aristotle did not discuss the nature of sovereignty, he concentrated on location of sovereignty. But in the medieval age, जो मेडिवल एज है उसमें feudalism prevailed where there was no unified authority and it seemed that all the achievements of the Roman Empire had gone to waste. क्या हुआ था रोमन एम्पायर के टाइम में जो मतलब अचीवमेंट्स था वो सब मेडिवल एज जो अब आया था वहाँ का मेडिवल एज, इंडिया का मेडिवल एज नहीं है, वहाँ का मेडिवल एज जो है अलग-अलग है सभी में, थोड़ा-थोड़ा टाइम डिफरेंस है। तो जब यूरोप में मेडिवल एज था पकड़ लीजिए, वहाँ पे मतलब फ्यूडलिज्म, फ्यूडलिज्म मतलब जो हम लोग इक्ता सिस्टम का नाम सुने हैं क्या, दिल्ली सल्तनत में इक्ता सिस्टम जो था, मतलब आपको मतलब वो अकबर के टाइम मनसबदारी ऐसा सिस्टम जो था वही है, इक्ता सिस्टम एक ही है। और फ्यूडलिज्म भी बोलते हैं। फ्यूडलिज्म शुरू हुआ था भारत में सातवाहन किंगडम जब था, आ, हम, मगध जब था, मतलब मगध के लास्ट, मगध एम्पायर का जो लास्ट रूलर कह सकते हैं आप लोग, वो थोड़ा सा साउथ में थे। पहले तो हरियंक डायनास्टी थे, उसके बाद आया शुंग डायनास्टी, उसके बाद हमारा नंदा डायनास्टी था, नंदा डायनास्टी के बाद था जो चंद्रगुप्त मौर्य वाला मौर्य डायनास्टी था, तो उसके बाद मौर्य डायनास्टी के बाद था शिशुनाग डायनास्टी, उसके बाद जो था कर्ण, कण्व डायनास्टी, उसके बाद था सातवाहन डायनास्टी। तो सातवाहन डायनास्टी के टाइम में फ्यूडलिज्म सिस्टम शुरू हुआ था। वहाँ पे मतलब क्या होता था, जब मतलब जो कुछ कुछ लोगों को मतलब वो जमींदार जैसा बना के दे देते थे, मतलब उनके अंडर में आप मनसबदार कहते थे या ज़मींदार टाइप कहते थे, वो उनको इस एरिया का टैक्स कलेक्ट करने के लिए दे देते थे और युद्ध के टाइम पे वो अपना सेना लेके जाते थे उन, और उनको कोई सैलरी नहीं मिलता था। उस लैंड से जो टैक्स निकलता था वो, वो खुद वसूल करते थे। मतलब पकड़ लीजिए राजा को भी कुछ देना नहीं पड़ता था किंग को।
था, इसको मनसबदारी सिस्टम बोलते थे। और दिल्ली सल्तनत के टाइम पे इसको इक्ता सिस्टम बोलते थे। तो मैंने ऐसे ही रेफरेंस दे दिया आप लोगों को याद रहने के लिए, ये हिस्ट्री का टॉपिक है। तो रोमन एम्पायर में जो था वो पूरा मतलब चेंज हो गया था, फ्यूडलिज्म आ गया था मेडिवल एज में। इंडिया का भी मेडिवल एज भी था, जब मतलब एंशिएंट ख़त्म हो रहा था, सातवाहन आ गए, उसके बाद एंशिएंट लगभग ख़त्म हो जा रहा था, एंशिएंट हिस्ट्री, तभी इंडिया में भी मेडिवल शुरू हो जा रहा था। तो तभी फ्यूडलिज्म जो सिस्टम वो वाला सिस्टम आ गया। In feudal state the king's authority was highly restricted. It was limited by the church which claimed immunity in both civil and criminal cases. तो चर्च का रस आ गया है वहाँ पे, मतलब यूरोप में जो किंग का जो पावर था वो बहुत रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया था। Jean Bodin is the first political philosopher who propounded the modern concept of sovereignty. He defined sovereignty as the supreme power over citizens under, unrestrained by law. He also defined citizenship as subjection to a sovereign. ये वाला जो जॉन बोडिन का डेफिनेशन है, आप ये वाला डेफिनेशन याद रखिए। और एक मैं डेफिनेशन दूंगा आपको, ये दो दिया है डेफिनेशन आप लोगों के लिए, बाकी तो आप खुद लिख सकते हैं पढ़ के। और डेफिनेशन याद करने के लिए ये वाला याद रखिए आप। और एक डेफिनेशन मैं आप लोगों को दूंगा। Another social contractualist, Rousseau located sovereignty in the people expressed as general will. To Rousseau, general will and sovereignty are interchangeable concepts. Sovereignty is unlimited, supreme and absolute. It also inalienable and indivisible. वो इनएलिएनेबल भी नहीं हो सकता है और इनडिविजिबल भी नहीं हो सकता है। तो सुप्रीम है एंड एब्सोल्यूट है एंड अनलिमिटेड है। वो एक जनरल विल कह सकते हैं आप इसको, किसके भाषा में, रूसी की भाषा में। तो हमारा अगला जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, इस साल आने का चांस है हमारा India Ebook की तरफ से। ऐसे भी नहीं, मतलब ये वाला क्वेश्चन सीखने से मतलब आपको याद रखने से बहुत लाभ होगा। तो इस वाला क्वेश्चन के अंदर मतलब आपको चार टॉपिक मिलेगा, तो उसमें कोई ना कोई टॉपिक, एक टॉपिक का तो मैंने 2020 में ही देखा था, दिसंबर में आया था 2020 में 20 मार्क का, what define sovereignty and real and titular sovereignty जो है उसका काइंड्स, उसके बारे में आया था। रुकिए मैं दिखाता हूँ। Sovereignty को चार मार्क पार्ट में है। हम यहाँ पे देखिए रियल एंड Titular Sovereignty जो है ये वाला आया था, और साथ में डिफाइन Sovereignty भी आया था। तो डिफाइन Sovereignty में आप पूरा डेफिनेशन वेफिनेशन लिखिएगा, प्रीएम्बल भी ऐड करिएगा अगर 10 मार्क का पूछ लिया तो।
उसके बाद है लीगल एंड Political Sovereignty, उसके बाद है DeJure and Defacto Sovereignty, उसके बाद है ConceptOfPopular Sovereignty। ये चार भाग में हम पढ़ेंगे इसको, काइंड्स को। तो पहला भाग शुरू करते हैं रियल एंड टिटुलर। ये वाला आया था दिसंबर 2020 में, 20 मार्क का question, what define sovereignty and real and titular sovereignty. Initially the king was full all power, the king was all powerful and actually exercised his powers. तो इन पहले क्या थे, राजा जो थे वो लोग बहुत पावरफुल होते थे और उनका पावर भी एक्सरसाइज करते थे। But with the development of democracy, जब डेमोक्रेसी धीरे धीरे आया, डेमोक्रेसी क्या है, जो पीपल का आगे पहले क्या होता था, किंग जो चाहता था किसी को काट देना है तो काट देंगे, ऐसा ही होता था। तो डेमोक्रेसी जब आया तो आप लोगों को फंडामेंटल राइट्स एफ आर मिला, तो आप स्टेट को भी ओवरटेक कर सकते हो, मतलब ओवरटेक नहीं है, मतलब आप आपका राइट लेके स्टेट में रह सकते हो। The king was devoted of his powers and the parliament become supreme. Parliament को सुप्रीम बना दिया गया, किंग का पावर कम गया था। However the English people loved monarchy and did not abolish it. जो यूरोप का पीपल थे, इंग्लिश पीपल मतलब इन, इनके इंग्लैंड का, वहाँ पे मतलब रानी का अभी भी है, वहाँ के रानी है, तो वहाँ पे मतलब मोनार्क सिस्टम चल रहा था, पार्लियामेंट नहीं, वहाँ पे मोनार्क होता था, तो मोनार्क सिस्टम में वो लोग फॉलो करते थे। Instead the powers of the king were transferred to an institution called the crown. Instead the powers of the king were transferred to an institution called crown. तो वहाँ पे जब पावर जो है वो पावर ट्रांसफ़र कर दिया गया था किंग के जो पावर था वो क्राउन के ऊपर, तो वहाँ पे रानी बोलते थे, क्राउन कहते थे। हम आप लोग सोचेंगे मतलब जब 1857 का जो सिपाही म्यूटनी हुआ था, सिपाही विद्रोह, तो उस, उसके बाद मतलब उसके पहले जब 1600 में, आ, इन, जब फरमान मिला, मतलब फरमान नहीं, जो एग्रीमेंट चार्टर कहते, जब चार्टर मिला था इंग्लैंड के रानी ने चार्टर दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी ईआईसी को भारत में आके मोनोपोली से ट्रेड करने के लिए, मोनोपोली ट्रेड करेंगे। तो तब क्या हुआ था, ज-, तब तो धीरे धीरे आए, अकबर के सभा थे, उसके बाद जहांगीर के सभा में आए, टॉमस रो थे नाम, चा-, टॉमस रो आए थे अकबर पे सभा में, लेकिन उनको नहीं मिला था। उसके बाद टॉमस रो के बाद आए थे आपका, अ, चार्ल्स हॉकिंस आए थे। अच्छा, चार्ल्स हॉकिंस कामयाब हो गए थे। उसका, उसके लिए एक युद्ध भी था जो पुर्तगीज़ के साथ हुआ था, तो पुर्तगीज़ को हरा दिया था इंग्लिश वालों ने, तभी मतलब मुगल एम्पायर जो थे उनका मतलब फेवर मिला था, जहांगीर का फेवर मिल गया था।
तो वही रीज़न था इसके लिए। उसके बाद क्या हुआ था, तो उधर शुरू हुआ था। उसके बाद कंपनी का रूल था, तो कंपनी का रूल था 1773 से, मतलब जब देखा था कंपनी में जो लोग कंपनी का वर्क कर रहे हैं वो लोग बहुत पैसा वाला करप्शन कर रहे हैं, तो तब से उस ब्रिटिश क्राउन ने मतलब रूल रेगुलेटिंग एक्ट लाना शुरू कर दिया था। पहले रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में लाया थे, तो उसके बाद ये आपका टॉपिक नहीं है, मैं बस इंटरेस्ट के लिए समझने के लिए आपको बोल रहा हूँ। उसके बाद जब सिपाही म्यूटिनी हुआ था 1857 में, उसके बाद और एक एक्ट पास हुआ 1858 में। वहाँ से मतलब ब्रिटिश जो मतलब थे, मतलब जो कंपनी था E Y C East India Company, वो पूरा एबोलिश हो गया था। मतलब वहाँ से कंपनी का रूल ख़त्म। 1858 से इंडिया के ऊपर डायरेक्ट ब्रिटिश क्राउन का रूल था। ठीक है, ये वाला बात समझने के लिए आपको इतना सारा हिस्ट्री के बारे में बताया। The monarchy in England still exist and all the powers are exercised in the name of the king और the queen, but the real sovereign is the crown. सभी पावर किसके ऊपर है? क्राउन के ऊपर है, मतलब सॉवराइन है वह का क्राउन। इंडिया में भी आप पकड़ लीजिए, हमारा राष्ट्रपति प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के क्या है, एक नॉमिनल फिगर है। रियल पावर किसके हाथ पे होता है? प्राइम मिनिस्टर के हाथ पे होता है, ऐसा ही समझ लीजिए। लेकिन हमारा क्राउन वहाँ पे मतलब मोनार्क सिस्टम है। मोनार्क मतलब ऐसा होता है, मतलब कंटिन्यू एक फैमिली से ही चले आ रहे थे, आ रहे हैं। और हमारे हुआ ऐसे नहीं होता है। डेमोक्रेसी हमारे हुआ कैसे होता है? इलेक्शन से होता है। इसीलिए तो मोदी जी बोलते हैं चाय वाल चाय बेच रहे थे, मतलब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का इतना पावर है। बी आर अंबेडकर सर और बी एन राव जो भी थे वो लोग मतलब ड्राफ्टिंग कमेटी का बी एन राव तो मतलब एडवाइज़र थे, और बी आर अंबेडकर सर जो ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे, और जो भी थे टीम में उनको नमन मेरे तरफ से। और आप लोग भी कॉन्स्टिट्यूशन पूरा पढ़िएगा अच्छे तरीके से। और the distinction also exist in countries where the parliamentary form of government is prevalent. तो हमारा यहाँ पे क्या है, मतलब वहाँ पे पार्लियामेंट्री नहीं है, क्राउन का सिस्टम है। हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट्री है। हमारे यहाँ मतलब कोई भी इलेक्शन खेल सकता है, कोई भी पीएम हो सकता है, कोई भी रियल पावर ले सकता है हाथ में, ठीक है। लेकिन वहाँ पे ऐसा पॉसिबल नहीं है। यूरोप में मोनार्क सिस्टम है। लाइक इन इंडिया है, देखिए इंडिया के बारे में, where the president is titular, ये वाला लाइन आप समझ लीजिए। प्रेसिडेंट क्या है? टिटुलर हेड है, while the real sovereign is the prime minister and his cabinet. सिर्फ प्राइम मिनिस्टर नहीं है, उसका उनका कैबिनेट, मतलब प्राइम मिनिस्टर और उनका कैबिनेट जो होता है, जो मंत्रिमंडल कहते हैं, सभी मतलब एमपी लोग नहीं है, जब मंत्री के जिनके एडवाइस में प्रेसिडेंट वो वर्क करते हैं वही।
वो लोग क्या है, रियल है, मतलब रियल सॉवराइन है। और टिटुलर किनको कहते हैं हमारे इंडिया के बेसिस में, जो हेड ऑफ द स्टेट है, यानी प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट को हेड ऑफ द स्टेट ही कहा जाता है। मेरे ख्याल से आप अच्छे तरीके समझ गए। उसके बाद ये वाला जो रियल और टिटुलर Sovereignty है उसके साथ मतलब आपका डिजूरे और डिफेक्टो का बहुत गहरा रिलेशन है। ये वाला जो डिजूरे और डिफेक्टो सेम ही बात कहता है। डिजूरे है हमारा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और डिफेक्टो है वही जो रियल एग्जीक्यूटिव है, प्राइम मिनिस्टर। मैं इसके बारे में भी चर्चा करूंगा। तो हमारा आगे का पार्ट देखते हैं, लीगल एंड Political Sovereignty। तो टाइप्स ऑफ Sovereignty में लीगल एंड Political Sovereignty में legal sovereignty. Legal sovereignty is the authority of the state which has the legal power to issue final commands. जिसके हाथ में फाइनल कमांड्स देने का पावर है उसको बोलते हैं legal sovereignty. It is the authority of the state to whose directions the law of the state attributes final legal force. India में आप सोचिए कहाँ पे है, हर स्टेट में जो छोटा-छोटा मतलब Sovereignty वाला स्टेट जो है उसमें पार्लियामेंट, और साथ ही साथ हमारा जो छोटा-छोटा स्टेट है असम, अरुणाचल प्रदेश, ऐसा वेस्ट बंगाल, तो उनका भी लेजिस्लेचर है, स्टेट लेजिस्लेचर उनके हाथ में भी है। आप लोग जानते हैं इस, इसके बारे में। तो पूरा मतलब इशू, डायरेक्शन इशू करने का पावर किसके हाथ पे है, पार्लियामेंट के हाथ पे। पकड़ लीजिए आप यहाँ पे। In every independent and ordered state there are some laws which must be obeyed by the people and there must be a power to issue and enforce these laws. किसके हाथ में रहता है लॉ इशू करना, एनफोर्स करना, मतलब स्टार्ट करना लॉ को, सही पार्लियामेंट या state legislature. The power which has the legal authority to issue and enforce these laws is legal sovereignty. In England, the king in parliament is sovereign. और भारत में क्या है, पार्लियामेंट कहते हैं इसको, हम पार्लियामेंट कहते हैं। और पार्लियामेंट एक, एक सवाल और एक सवाल है आप लोगों को, पार्लियामेंट समझने से आप क्या-क्या समझते हैं? Parliament is consist of three things, not things. आप अच्छी तरह से ये वाला बात नोट करके रखिए। पार्लियामेंट में सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा नहीं है, साथ ही साथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी है। पार्लियामेंट के कितने पार्ट? तीन part, president of India, Lok Sabha, Rajya Sabha. याद रहेगा, अच्छे तरीके से याद रखना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछता है।
ठीक है, पॉलिटिकल Sovereignty क्या है? Political sovereignty rest in that class of people under whose influence the mass of the people is और the people are. Political sovereignty rest in electorate, in the public opinion and in all other influences in the state which mold and shape the public opinion. Political sovereignty क्या है? जो क्लास ऑफ पीपल है उसको इन्फ्लुएंस करके, मास क्लास ऑफ पीपल को इन्फ्लुएंस करके पीपल जो है उनके ऊपर इन्फ्लुएंस्ड रहता है। ये हमारा यहाँ पे भी है, जो मास क्लास ऑफ पीपल है वहाँ पे मतलब वेस्टेड रहता है। Political sovereignty rest in electorate, in the public opinion, all other influences in the state which mould and shape the public opinion. क्या करता है, मेजोरिटी जो होता है वही पब्लिक ओपिनियन को माउल्ड और शेप करते हैं। मतलब जो वोट, इलेक्ट्रल वोट दे के वही चुनते हैं, तो मेजोरिटी जिस तरफ है वही हम मतलब लॉ गवर्न कर रहा है, इसको ही पॉलिटिकल Sovereignty कहते हैं। तो हमारा अगला जो है टाइप्स में डिज्यूरे और डिफेक्टो, इसके बारे में हम एक ही सेम ही है लगभग डिज्यूरे डिफेक्टो। इसका डिस्टिंक्शन बस आप ऐसे ही कर सकते हैं, ये वाला डिस्टिंक्शन है, आप ये वाला पूरा एक बार पढ़िएगा क्या है। और मैं सिर्फ मेन पॉइंट जो है वही मेन कॉन्सेप्ट है इसका। Head of the state India में कौन है? प्रेसिडेंट है। उसको क्या कहते हैं? इनको नॉमिनल एग्जीक्यूटिव कहते हैं, मतलब डिज्यूरे, डी ज्यूरे। और head of the government Bharat के कौन है? प्राइम मिनिस्टर है, जिनको हम रियल एग्जीक्यूटिव कहते हैं और उनको डी फैक्टो कहा जाता है। वही रियल और टिटुलर वाला ही कॉन्सेप्ट है। टिटुलर कौन थे? टिटुलर कौन थे? प्रेसिडेंट थे। टिटुलर प्रेसिडेंट थे। और रियल कौन थे वहाँ पे? प्राइम मिनिस्टर और उनका कैबिनेट थे। सेम ही यहाँ पे भी रियल प्राइम मिनिस्टर है और यहाँ पे हेड ऑफ द स्टेट जो है वो डिज्यूरे है। जो प्रेसिडेंट वहाँ के जो टिटुलर थे यहाँ पे डिज्यूरे, टिटुलर और डिज्यूरे भारत के लिए लगभग सेम ही है, ठीक है। तो अगला जो टाइप है ये वाला इम्पोर्टेंट है, ConceptOfPopular Sovereignty। जो हमारा मॉडर्न Sovereignty है वो मतलब इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस है। तो J J Rousseau is credited with exposing in modern times, but earlier also the concept पहले से ही मतलब ये वाला कॉन्सेप्ट मतलब पीपल को पता नहीं था, ऐसा नहीं था। ये वाला कॉन्सेप्ट जो है ConceptOfPopular Sovereignty ये भी होता था, लेकिन मतलब वो फॉलो नहीं होता था। According to Asirvatham the concept of popular sovereignty contains the following valuable ideas. तो क्या कुछ आइडियाज दिया गया है, जैसे कि government does not exist for its own good. Government को अपना, अपना अच्छा के लिए कुछ नहीं करना है, लोगों के अच्छे के लिए करना है, पीपल के अच्छे के लिए, अपना पीपल के। इसलिए तो कहते हैं द, मतलब क्या है डेमोक्रेसी, क्या है By the people for the people of the people by the people for the people, ऐसा ही है ना कुछ, आप लोगों को, को तो याद होगा, हम तो बूढ़े हो गए मास्टर जी। ऐसे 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 means sorry easy means should be provided for legal way of expressing public opinion. और अगर मतलब वायोलेट किया है किसी पीपल ने किसी गवर्नमेंट का रूल को, मतलब डेलिबरेटली वायोलेट हुआ है, जो पीपल का विश है जो वायोलेट किया है स्टेट ने, तब पीपल क्या कर सकते हैं, मतलब क्या होता है, प्रोटेस्ट करेंगे। तो प्रोटेस्ट करते करते प्रोटेस्ट बड़ा होने से क्या होता है, रिवोल्यूशन, पॉसिबिलिटी ऑफ रिवोल्यूशन, मतलब जो सिविल वार होता है किसी किसी देश में आप लोग सुनते हैं, वही गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, वही तो कहते हैं इसको, मतलब रिवोल्यूशन ही कहते हैं उसको। फ्रेंच रिवोल्यूशन, अमेरिकन रिवोल्यूशन, ऐसा नाम सुना है क्या आप लोगों ने? तो वही रिवोल्यूशन है, सिविल वार भी कहते हैं। तो अगला जो पॉइंट है वो है government should be held directly responsible to the people through such means as frequent elections, local self government, referendum, initiative, recall. तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट है सेल्फ फ्रीक्वेंट इलेक्शन कराना चाहिए, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जैसे कि पंचायत, म्यूनसिपालिटीज, इसके बारे में बात कर रहा है, या भी जो छोटा छोटा स्टेट है आसाम, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर, इसके बाद वेस्ट बंगाल, उनका मतलब अपना स्टेट का सीएम है ऐसे। और रेफरेंडम के बारे में आप लोग शायद सुने सुन रखे हैं। रेफरेंडम मतलब ऐसा होता है, मतलब सभी इलेक्शन नहीं देते हैं, करते हैं, सभी को मतलब वोट देने का मौका नहीं मिलता है, और कुछ कुछ मतलब सिलेक्टेड लोगों को ही मौका मिलता है। जैसे कि पकड़िए जिस स्टेट में मतलब विधान परिषद होता है, सब स्टेट में विधान परिषद नहीं होता है, विधानसभा होता है। सिर्फ भारत का छः स्टेट में विधान परिषद है। तो विधान परिषद का जो मतलब मेंबर लोग है, जैसे कि राज्यसभा वाला, स्टेट में भी राज्यसभा वाला कॉन्सेप्ट पकड़ लीजिए, देश में तो राज्यसभा वाला कॉन्सेप्ट है, तो स्टेट में भी राज्यसभा वाला जो कॉन्सेप्ट है उसको विधान परिषद कहते हैं। ऐसा विधान परिषद भारत का सिर्फ छः राज्य में है, जैसे कि आंध्र प्रदेश में है, तेलंगाना में है, उसके बाद इधर उधर आपका महाराष्ट्र में है, और महाराष्ट्र के पास आपका कौन सा कर्नाटका, कर्नाटका पे है, और इधर यूपी और बिहार, यही छः स्टेट में है। तो उनका खुद का मतलब विधान परिषद है उनका, तो और जो स्टेट असेंबली तो है, मतलब विधानसभा भी है, विधान परिषद भी है, और लेजिस उसको कहते हैं मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल इंग्लिश में विधान परिषद को, और उसको तो कहते हैं आप लोग पता है लेजिस्लेटिव असेंबली, जाके एमएलए लोग होते हैं, आप लोग सिलेक्ट करते हैं एमएलए, उसको लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हैं, और विधान परिषद को लेजिस्लेटिव काउंसिल बोलते हैं। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो इलेक्शन होता है उसमें मतलब राष्ट्र मतलब जो गवर्नर है उनका भी नॉमिनेशन होता है, लेकिन उसका जो इलेक्शन का कैटेगरी है वो बहुत मतलब लाजवाब है। लाजवाब मतलब ऐसे उसको कुछ कैटेगरी उसका वन ट्वेल्थ पूरा याद नहीं है डाटा, वन ट्वेल्व परसेंट मतलब जो टीचर लोग है उस स्टेट का सिर्फ वो लोग वोट करेंगे। उसके बाद जो मतलब ऐसा ऐसा मतलब कैसे <laughs> बहुत मतलब बढ़िया प्रावधान है उसका इलेक्शन का। तो वही इसको ही रेफरेंडम बोलते हैं, मतलब सभी वोट नहीं कर पाएंगे जो एलिजिबल है इस टाइप के वोट के लिए। अगर पकड़ लीजिए आपका घर में से सिर्फ जो मतलब हेड ऑफ द फैमिली है वही वोट कर सकते हैं, उसको ही रेफरेंडम कहेंगे, ठीक है। इनिशिएटिव एंड रिकॉल, तो ये सब तो इनिशिएटिव और रिकॉल, फिर से इलेक्शन और इनिशिएटिव कुछ लेना है तो इसके बारे में बोल रहा है। Government should exercise its authority directly in accordance with the laws of the land and not act arbitrarily, ठीक है। तो हमारा अगला विषय की ओर बढ़ते हैं। ऑस्टिन कॉन्सेप्ट जो है आज का यही पार्ट मतलब यहाँ पे ही ख़त्म कर लेंगे, कुछ क्वेश्चन देखेंगे उसके बाद ख़त्म कर लेंगे यहाँ पे। The legal, in the legal view, the legal view also called the monistic view or traditional view of sovereignty was propounded by John Austin in this year. John Austin जो थे वो एक ग्रेट जूरिस्ट थे, मतलब जुडिशियरी जो मतलब लॉ के एक्सपर्ट कहते हैं उनको जूरिस्ट कहते हैं। इन दिस ये उन्होंने एक बुक लिखे थे, उस बुक का नाम था लेक्चर्स ऑन जूरिस्प्रूडेंस, 1832 में पब्लिश हुआ था ये वाला बुक। तो इनका एक डेफिनेशन है, ये वाला देखिए, ये वाला डेफिनेशन आपको याद रखना है। ये ऑस्टिन का पूरा कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है। ऑस्टिन का इजी है ऐसे, इसका 20 मार्क के पूछा था 2018 के दिसंबर अटेम्प्ट में। मैं क्वेश्चन पेपर आपको दिखाता हूँ, रुकिए पहले हम लोग ख़त्म कर लेते हैं पहला definition. According to Austin it is a determinable human superior not in the habit of obedience to a like superior receives habitual obedience from the bulk of a given society. That determinate superior is sovereign in that society, and the society, including the superior, is a society, political and independent. According to Austin, following are the characteristics. ये वाला भी characteristics यहाँ पे 7 पॉइंट है, सभी याद करना है आप लोगों को। पहला पॉइंट इजी इजी पॉइंट है, ऐसे ही आप लिख सकते हो, बहुत इजी है। Sovereignty is the necessary for the state. Sovereignty क्या है? सार्वभौमत्व हर स्टेट की ज़रूरत है। Sovereignty is one of the 4 elements of the state. जो चार स्टेट होने के लिए चार एलिमेंट चाहिए उनमें से एक एलिमेंट Sovereignty है। There can not be a state without sovereignty. कोई भी स्टेट नहीं हो सकता है अगर Sovereignty नहीं हो तो। If state is the body, sovereignty is the spirit. Body और स्पिरिट को हम अलग कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। बॉडी और सोल कह सकते हैं आप। तो Sovereignty को बॉडी और मतलब स्टेट को बॉडी कहे और Sovereignty को सोल कहे उसका, या spirit. The state can not alternate alienate itself from the power of sovereignty. State अपना जो Sovereignty का पावर है खुद नहीं छोड़ सकता है, अगेंस्ट नहीं कर सकता है। The end of the sovereignty means the end of the state. जब मतलब Sovereignty एंड हो जाएगा स्टेट भी खत्म हो जाएगा। अगला जो है Sovereignty का characteristic, sovereignty has to be determinate, it resides in a person.
Can be located very clearly. वही वाला लाइन डिटर्मिनेबल होना चाहिए और ये रिसाइड करता है जो पर्सन है और बॉडी ऑफ पर्सन है उनके अंदर ही। Sovereignty is the supreme power in the state. He is the source of all authority in the state. Sovereign is the supreme power है स्टेट का और सभी अथॉरिटी का सोर्स है sovereign. His authority is unlimited and absolute. तो आप लोग क्यों पार्लियामेंट लॉ बनाता है भारत में? आपका सवाल आता है ना, क्यों वो लोग लॉ बनाते हैं हम लोग मानते हैं? आता है ना कभी कभी मैं आपका गवर्नमेंट जो मतलब करने का उनका इच्छा हुआ वो लोग कर लेते हैं, लॉ बना लेते, उसके बाद हमारे ऊपर अप्लाई कर देते, हेलमेट लगाओ, कभी वो लो, कभी कभी ये लो, बहुत सारा लॉ होता है, क्यों हम माने? वो जो सॉवराइन है वो उनको अथॉरिटी देता है इस लॉ बनाने के लिए, और ये लॉ जो होता है एब्सोल्यूट है, और कोई मतलब अगर इसको वायलेट करे तो उसके लिए सजा का भी प्रावधान है। अगला जो है, the sovereign receives habitual obedience from the people. People मतलब हम लोगों के लिए जो ओबीडियंस मतलब बाध्यतापूर्ण है हम मुझे मानना। Thus the authority of the sovereign is not casual, casual नहीं है, ये पूरा मतलब कंपलसरी है। It is continuous, regular and undistributed and uninterrupted. It is if a significant part of the population refuses to accept him and renders disobedience, then he is no longer a sovereign. अगर मतलब किसी पार्ट में अगर नहीं माने और लोग, पकड़ लीजिए हमारा कोई भी स्टेट, ऐसे ही नाम तो बोलने से कुछ इशू हो जाएगा, कोई भी स्टेट मतलब गवर्नमेंट का कुछ एक्ट नहीं मान, मान रहा है सेंट्रल का पार्लियामेंट में जो रूल था, तो क्या होता है हमारे यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगता है या नहीं लगता है? आर्टिकल 356 क्या कहते हैं इसको? स्टेट में जब कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेलियर हो जाता है तब क्या लगता है स्टेट में? प्रेसिडेंट रूल लगता है कि नहीं? वही अगर प्रेसिडेंट रूल लग गया तभी मतलब बच गया, और अगर नहीं लगा पाए तब क्या होगा? तब आप स्टेट अपना मनमानी करेगा, तो पूरा मतलब कंट्री का Sovereignty कहाँ जाएगा? वही बोलना चाह रहा है ये वाला line. Law is the will and command of the sovereign and he is the source of law. Sovereign he source है लॉ का। Sovereignty has the legitimate physical force to exert command and obedience and enforce its laws. इससे ही लॉ को एनफोर्स करने का पावर मिलता है। The power of sovereignty is exclusive, indivisible. It is a unit in itself that cannot be divided between two or more persons. Division of sovereignty means its destruction. Sovereignty का कोई डिवीजन नहीं होता है, ठीक है। डिवीजन हो, होगा तो क्या होगा? डिस्ट्रक्शन की तरफ जाएगा। तो हमारा यहाँ पे मतलब आज का पार्ट जो है यहाँ पे ख़त्म करते हैं। तो कल से कल पार्ट टू करेंगे हम। तो अभी कुछ पास्ट जो छः अटेम्प्ट हुआ था उसके कुछ क्वेश्चन पेपर में मैंने सर्च किया था छः अटेम्प्ट का, तो वहाँ पे एक बार मिला था 2000, वही आपको बोल दिया था पहले दिसंबर 2020 में। ये देखिए डिफाइन Sovereignty, ये वाला क्वेश्चन आया है डिफाइन Sovereignty. उसके बाद differentiate between real and titular, वही वाला टिटुलर क्या है, प्रेसिडेंट है बोला था प्रेसिडेंट, और ये वाला रियल क्या है हमारा इंडिया का पीएम और साथ ही साथ उनका कैबिनेट, ठीक है। बीस मार्क का है। पहले Sovereignty लिखिएगा आप, उसके बाद Sovereignty के साथ आप कुछ डेफिनेशन भी ऐड कर कीजिएगा, उसके बाद वो जो मीनिंग वाला पार्ट था वो वाला ऐड कीजिएगा, कुछ में कुछ पॉइंट है पॉइंट भी लिखिएगा, और साथ में हो सके तो प्रियम्बल भी ऐड कर दीजिएगा इसमें, अगर आपको पूरा पता है प्रियम्बल तभी ऐड कीजिएगा। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल ऐसा बोलता है, तो ये प्रियम्बल में हमारा सॉवरेन वर्ड लिखा हुआ है, मार्क करके भी अंडरलाइन कीजिएगा वो वाला वर्ड सॉवरेन कहाँ पे सॉवरेन लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद डिफरेंस वाला में वही रियल टिटुलर, उसके बाद इसका इंडिया का एग्जाम्पल भी डालिएगा, हो जाएगा। और दूसरा वाला जो है explain the pluralistic critique of John Austin'sConcept, ये वाला हमारा दूसरा जो है दूसरा पार्ट है इस वीडियो का, मतलब इस यूनिट नंबर नाइन का, उसमें कवर किया जाएगा। और एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, ये आया नहीं है लेकिन ये वाला क्वेश्चन कवर करने से मतलब वन नंबर या कोई भी आए, डिफेक्टो डिज्यूरे कोई भी मतलब काइंड्स पूरा आप कवर कीजिएगा, कुछ भी पूछ सकता है कॉन्सेप्ट, और पॉपुलर कॉन्सेप्ट भी पूछ सकता है, पॉपुलर कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इसमें क्या है, define Sovereignty and discuss various kinds of Sovereignty। तो हमारा अगला जो पार्ट है part two of unit nine Sovereignty political theory MPS-001, उसमें हम लोग क्या क्या देखेंगे, pluralistic attack on Austin concept of Sovereignty देखेंगे, वही वाला वही क्रिटिसिज्म इसमें है। और Sovereignty and globalisation new challenges देखेंगे, उसके अंदर Sovereignty and power blocks, Sovereignty and global economy, Sovereignty and international organisation, Sovereignty and international law. बहुत ईजी है, एक बार एक बार सुनेंगे आप सब पूरा टॉपिक आप लिख सकेंगे। तो आज की कक्षा यहाँ पे ही समाप्त करते हैं। बहुत दिन से हमारा इग्नू का क्लासेस नहीं आ रहा था, एक्चुअली पूरा टीम का एग्ज़ाम चल रहा था, इसके लिए हम दिल से मतलब सॉरी कहते हैं आप सभी लोगों को। अभी से क्लास आप लोगों को रेगुलर मिलना मिलते रहेगा। तो जय हिंद, जय Bharat, God bless you all. India Ebook के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।